नमुश्कार में अबरिया बिहारी नियूज में आपका स्वागत है पांचवे चरण के प्रतियाश्यों की किस्मत का फैसला हो रहा है जिसको लेकर कुल 93,145 सुमिधवान मैंदान में है जिसके तहर आज 58 प्रखंडों में वोट डालने का काम किया जाएगा इसको लेकर तमाम तयार या पूरी हो चुकी है किसी भी स्थिति से निपटने के लिए पुलिस मुख्याले भी पूरी तरह से तैयार है हलाकि चुनावायोग आज खास साबधानी भी बरतने वाला है क्योंकि इन में से 10 ऐसे जिले के नाम शामिर है जो देहशुत कर्ड है इन जिलों में सफलता पुलबग चुनाव का योजन करवाना अपने आप में ही एक चुनावती होने वाली है जिसके तहती पांचवे चुरन में लगभग 40,000 पुलिस करभियों की तैनाती की गई थी साथी पंचाय चुनाव को लेकर सुरक्षा की चाक चौबंद कर दी गई है लाइफ वेबकास्टिंग के जरी ये मॉनिटरिंग का काम किया गया है बिहार के अस्पतालों में अब जियादा देर तक खुली रहेगी OPD बिहार के अस्पतालों में OPD के समय को विस्तार कर दिया गया है जुसके तहट बिहार सरकारी अस्पतालों में इलाज करवाने वालों के रिए अच्छी ख़बर सामने आई है विहार सरकार ने राज्य के सरकारी अस्पतालों में OPD के टाइम टेबल को बढ़ा दिया है जो इसके परणाम सरूप आज सुबह 9 बज़े से शाम 4 बज़े तक अस्पताल में टेली मेडिसिन OPD संचारित रही जुसके तहट सभी डॉक्टरों ने मरीजों को चिकित सिय सला द पहले ईसंजीवनी इन के माध्यम से सोमवार गुरवार और श्रनिवार और ईसंजीवनी OPD के माध्यम से प्रतेक वंगलबार बुधवार और शुक्रवार को ये सुवधा मिलती थी लेकिन अब सब्ता में 6 दिन सुवधा मिनने वाली है लानुप्रसाद यादव की आगमन को लेकर बिहार में खासा तयारी लानुप्रसाद यादव की आगमन को लेकर लगातार खबर मीडिया में सामने आ रही थी और यही कारण है कि उनके भव्य स्वागत को लेकर राज़त कारियाले में भी पहले सही तयारियों का सिलसला गुलावी पत्थर से बने इस लाल्टेन को तीन हिस्सों में बाट कर पटना लाए गया है। लोगों में उत्साह जहां एक तरफ चरम पर है वही इशान किशन के घरवालों में भी खासा उत्साह नजराद है। साथ जो होने वाला है उसमें इशान किशन खेले लेकिन यह प्लेइंग 11 का आखरी फैसला टीम मैनेजमेंट का होगा जो भी बेस्ट टीम होगी वो मैनेजमेंट लेकर उत्रेगी ही उत्रेगी। बिहार में मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना की होड़। लाव लेने के लिए सितंबर महीने में पोर्टल पर करीब एक लाग से ज्यादा लोगों ने रेजिस्ट्रेशन के लिए OTP रेजिस्टर करवाय था लेकिन इस योजरा का लाव लेने के लिए ज़रूरी शर्तों को पुरा नहीं कर पाय थे इसको लेकर बिहार सरकार में उद्योग मंत्री शाहनवास वसेन ने बताया है कि अभिहर्थियों का चैन पारदर्शी तरीके से किया जाएगा। आज सुहागिने मनाएंगी करवाचौत का वरत। सुहागिन महिला को अखंड सौभाग्यवती बनाने वाला पर्व करवाचौत उन वरतों में से एक है जोने पती की लंबी आयू के लिए महिलाएं करती हैं। इस वरत को कुवानी करने आए भी मन चाहे पती के लिए कर सकत हैं। ये पर्व खासकर की पंजाब, उत्रप्रदेश, मंधिप्रदेश और राजस्थार में मनाया जाता है। हाला कि पिछले कई सालों से इसका प्रच्छलन बिहार जारखंड समीत कई अन्यर राजियों में भी देखने को मिला है। ये ब्रत कार्तिक महीने की चतुर्थ को मनाया जाता है। इसलिए इसे करवाचोथ कहते हैं। इस साल सुहागिनों के लिए शुब संकेत लाने वाला यह पर्व 24 ऑक्टूबर दिन ब्रविवार को मनाया जा रहा है। रिवाज है कि कुरशन पक्ष की चतुर्थी यानि कि 24 ऑक्टूबर को सुबह 3 बच कर 1 स्वास्ति वभाग की तरफ से मिली जुआनकारी के नुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 गंटे में कुलमिलाकर 9 मरीजों के पुष्टी हुई है जो इसके बाद बिहार में आक्टिव मरीजों की संख्या 35 पर पहुँच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावे ज जीखो कर घर वापस लोटे हैं। अब बारिश की भी कोई संभावना नहीं लग रही है बलकि मौसम भी शुष्क देखने को मिलेगा। मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक उत्तर दक्षिन ट्रफ लाइन यूपी से जारखन में शिफ्ट हो गई है। ऐसे में उत्तर पुर्व के इलाके में एक दो जग लगभग और लगभग 9 लाख नगत लूटने का काम किया है। इसके साथ ही दुकान में मौजूद दो गरहक और शौप के करिमचारी से मुबाइल और समेत महिला अगरहकों से ज्वेवरात लूट कर ले गया। वारदात को अंजाम देने के बाद आधा धर्चन अपराधी दुकानदार का मोबाइल और CCTV का DVR लेकर सरिमा रोड की तरफ भाग गये जो इसके बाद वारदात की सूशा मिलते ही सपी मनीश हाजरी, सदर स्टीपियो, राघवदयाल और नगर्थाने की पुलीस मौके पर पहुचकर पुलिस मामले की जाच में जुट गई है। इसके स की महंगाई को लेकर केंदर और राजसरकार दोनों का घेराव किया है। इसको लेकर उन्होंने कहा कि महंगाई ने तो सारी हदे पार कर ही दी है। इसके साथ ही उन्होंने सीम नितीश को भी निशाने पर दिया। जिसके तहत उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नितीश कुम केंद्रिय असपात मंत्री रसे पी सिंग ने सीम नितीश और पीयम मोदी की तारीफों के पुल बान दिये जो इसके तहत उन्होंने कहा कि मुख्यमंद्रिय नितीश कुमार के नितृत में बच्चे स्कूल जा रहे हैं गाउं गाउं तक सडख है हर तरफ विकास का काम हो रहा है हर गाउं में 20-22 घंटे बिजले मिल रही है पंचायत में महिला स शरक्तिकरन पर काम हुआ है इसके साथ ही अपने तारीफों के पुल में उन्होंने पीयम मोदी का भी जिखर किया पत्ना मेट्रो के लिए जमीन अधिक्रहन की प्रक्रिया हुई शुरू पत्ना वासियों को मेट्रो का इंतजार लंबे समय से ही है इस बीच पत्ना मेट्रो के काम को पूरा करने के लिए प्रसाशन लगा तार्ग जोटा हुआ है इसको लेकर पटना मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के विस्तारी करन के लिए भूमी अधिक्रहन कי प्रक्रियाश शुरू कर दी गई है जिर्णा प्लसाशन ने अधिसुच्रा भी जारी कर दी है जारी किये गए अधिसूच्रा में साफ कहा गया है कि सम्मधित भूमी के क्रे विक्रे और अन्य कोई ववाद से सम्मधित कारवाई पर रोक लगा दी गई है इसके साथ ही किसी भी तरह के आपते दर्ज कराने के लिए सूच्रा प्रकाशिन के बाद से 60 दिनों का समय दिया गया है जिरो माइल से पाटले पुत्र बस स्टैंड तक और वहां मिट्रो डीपो नर्मान के लिए कुल 76 एकर भूमी का अथिक रहन किया जाना है पतना जंक्षिन पहुचने के लिए बनेगा अंडरग्राउंड रास्ता पतना जंक्षिन पहुचने के लिए अकसर यात्रियों को काफी ज्यादा जाम का सामना करना परता रहा होगा लेकिन अब ऐसा नहीं होने वाला है क्योंकि पटना जंक्शन पहुचने के लिए अंडरग्राउंड रास्ता बनाने की तयारी हो रही है इसे यात्रियों को जाम सी यकिनन मुक्ती मिलेगी ही मिली जानकारी के नुसार पटना जंक्षन तक अंडरग्राउंड रास्ता तयार करने की योज़ना बनाई जा रही है विहार राज़ेपल निर्मान निगम की देखरेक में इसका निर्मान होना है जानकारों की माने तो इसके अंदर्बान के लिए टेंडर की प्रकुरियाश शुरू हो गई है छट पूजा के बाद निगम बोट की होने वाली बैठक में टेंडर प्रसेस पर निर्न लिये जाने की संभावना है बुद्धिस्पृती मल्टी पार्किंग के पास बनी सड़क के नीची से खुदाई शुरू कर मीचे ही पटना जुंक्षिन परिसर तक इसका अंदर्बान किया जाएगा जो की 410 मीटर लंबा होगा जिम में महनत करते दिखे तेशप्रताप यादव लालुप्रसाद यादव के बड़े बेटे तेशप्रताप यादव अपने अलंग अंदास के लिए पहचाने जाते हैं इन दिनों भले ही अपनी पार्टी और परिवार से वो नाराज नज़र आ रहे हो लेकिन उनका हर अंदास चर्चा का विश्य बना रहता है इसी कड़ी में तेशप्रताप यादव एक नए अंदास में नज़रा रहे हैं इसको लेकर तेशप्रताप यादव ने ट्विटर पर एक फोटो डाली है जिसमें वो जिम में पसीना महाते नज़रा रहे हैं उनाने फोटो का वह का कैप्शन भी दिया है और लिखा है यदि आपको समय नहीं मिलता है यदि आप काम नहीं करते हैं तो समय नहीं मिलता है जिसके बाद तेजप्रताप से अलग नदीत से अलग नजर आ रहे हैं कभी-कभी तो वो कंटेस्टेंट के साथ काफी ज्यादा मजाक मस्ती भी करते नजर आते हैं इसी बीच एक नया प्रोमो सामनिया है जिसमें कपल आपस में नोग छोग करते नजर आते हैं और उनकी शिकायतों का पिटारा खत्मी नहीं होता पहरे तो अमिताब बच्चन भी उनकी बात सुनते हैं लेकिन एक वक्त के बाद वो भी परिशान हो जाते हैं दरसल जारी केगे प्रोमो में एक कंटेस्टेंट की पत्नी समय नहीं देने की शिकायत करती रहती है जो इसकी बाद अमिताब बच्चन की समस्या का समधान बताते हैं जो इसकी बाद उनकी पत्मी और सारी समस्याओं का पिटारा खोलने लगती है इसी को देखते हुए अम बताब बच्चन अपना सिर पकड़ लेते हैं और क्यामरे की तरफ मुड़ कर कहते हैं ए भाई कोई बचाए हमको तो चलिए बढ़ते हैं अच्च के सवाल क्यों राजुका सवाल कुछ इस प्रकार है आपके अरुसार लालु प्रसाद की आगबन से आगामी उप्चनाफ में राजुत को कुछ फाइदा मिलेगा या नहीं अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अब्लेटेव रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइक कॉन दवान ना भूले धन्यवार